गुद मॉरिंग स्टुडेंट्स प्रिविएस क्लास में हमने एक्सेस 2.1 कंप्लीट कर ली थी आज हम करेंगे एक्सेस 2.2 कोशिन नंबर फर्स्ट है विच अप दे ड्रॉइंग ए टू डी शो हमको ड्रॉइंग दे रखिये और यह डिजिट दे रखिये तो इसको हमें पार करेंगे ना वह वाली और थर्ड है 3 x 2 by 3 इसका अंसर है तो यह कैसे हुआ तो फर्स्ट ऑफ जैसे कि एक सर्कल है इसमें अगर हम इसको 4 पार्ट में डिवाइड करते हैं 4 पार्ट में डिवाइड करते हैं तो तोटल पार्ट कितने होगे वह डिनॉमिनेटर में आएंगे 4 और 1 पार्ट को अगर हम सेड़ेड करते हैं तो इसको क्या लिखेंगे 1 by 4 लाइग अगर हम 2 पार्ट को सेड़ेड करते हैं तो इसको लिखेंगे 2 by 4 एक rectangle है rectangle को हम 1,2,3,4 and 5 5 पार्ट में डिवाइड करते हैं तो हम क्या लिख देंगे 5 अगर इसके 2 पार्ट को हम सेड़े तो क्या आजाएगा टू बाई फाइफ नेक्स्ट टू मुल्टिप्लाई वन बाई फाइफ तो यह जो डी वाला जो डाइग्राम आपका है तो इसमें वन बाई फाइफ तो यहां पर डी वाला जो मैच हो रहा है फाइफ पार्ट से और वन बाई फाइफ तो वन पार्ट को क्या कर रखा है शेड़ेट कर रखा है तो इसका मैच हो जाएगा 3 3 multiplied 2 by 3 तो कितने parts को हम सेड़ेट कर देंगे 2 parts को इसमें भी ऐसे ही था हमने किया था इसमें भी हमको वही करना है कि कोशन है 3 multiply 1 by 5 तो numerator को numerator से multiply करेंगे तो 3 multiply 1 क्या हो जाएगा 3 by 5 denominator में कुछ नहीं यहाँ पर तो 1 multiply 5 क्या हो गया 5 तो 3 by 5 3 by 5 कौन सी picture को show कर रहा है जिसमें 3 by 5 picture picture number c वाली जो picture है ना उसमें 1 by 5 5 parts है square दे रखा है उसको 5 parts में divide कर रखा है 1 2 3 and 4 5 1 2 3 4 5 हो गया तो 1 by 5 कितने part को shaded कर रखा है इसमें 1 by 5 1 part को shaded कर रखा तो यह क्या हो जाएगा 1 by 5 तो कौन सी picture में मैच हो रही है फर्स्ट वाली का आंसर c से मैच हो रहा है next अगर हम 2 multiply 1 by 3 second question है 2 multiply 1 by 3 तो यहाँ पर 1 by 3 तो 1 part कौन से shaded है तो इसका answer हो जाएगा 3 and 4 वापस हमको answer का भी करना है तो यहाँ पर 3 part को shaded कर दो multiply 3 next 2 multiply 2 multiply 1 by 3 equal 2 by 3 इसको कैसी करेंगे इसका answer तो ऐसे यह आ रहा है जैसे वो ए में circle दे रखा है ना first circle multiply and equal 1 part को shaded कर रखा है तो हमारा answer क्या रहा है 2 by 3 numerator को numerator से multiply करेंगे तो 2 multiply 1 क्या हो जाएगा 3 तो यहाँ पर 3 parts में इसको divide कर लो और 2 parts को shaded कर लो only for match करना है यह आपको notebook में note नहीं करना है only for book में ही note करना है next question number third multiply and reduce the two lowest form and convert into the mixed fraction mixed fraction में change करना आना चाहिए question number first 7 multiply 3 by 5 तो numerator को numerator से multiply करेंगे 7th रिजा 21 अपान 5 इसको mixed fraction में कैसे change करेंगे divide करो 5 4s आ 20 and 1 तो remainder कहां लिखेंगे अपर numerator यह 5 जो आ जाएगा denominator whole number पर क्या जाएगा 4 जो answer आएगा हमारा questions questions and 1 तो 4 1 by 5 next question 4 multiply 1 by 3 इसको कैसे करेंगे numerator को numerator से multiply कर दो 4 by 3 divide कर देंगे वापस mixed fraction को 1 1 तो क्या लिखेंगे 1 1 by 3 next question 3 2 multiply 6 by 7 6 तूजा 12 12 12 by 7 mixed fraction में भी change करना है वापस तो 12 में 7 का divide करो 7 बंजा 7 7 तूजा तो 14 होता है तो 7 बंजा 7 क्या हो जाएगा 1 12-7 5 तो answer आ जाएगा 1 5 5 अपॉन 7 question number 7 जो पार्ट में नहीं करवा रही हूँ वो आपको प्रेक्टिस नोट बुक में प्रेक्टिस करना है 11 फोर्जा 44 44 अपॉन 7 डिवाइड करो 7 शिक्सा 42 2 रिमेंडर बच गया तो इसको मिक्स फ्रेक्शन में चेंज करेंगे 6 2 बाई 7 next एक लास्ट पार्ट और कर देते है 10 15 multiply 3 by 5 15 फ्रीजा 45 45 डिवाइड बाई 5 5 में डिवाइड देंगे जो क्यों होगा 5 नाइन सा 45 अंसर आजाएगा 9 Quesion No.4 पिच्चर्स दे रखी उसको में शेड़ेड करना है 1 by 2 of the circle in the box तो फर्स बॉक्स में कितने circle है Quesion No.4 1 by 2 of the circle यह भी आपको बॉक्स में ही करना है इन बॉक्स यह वन तू तू त्री फोर फाई सिक्स सेवन एट नाइन तैन इलेवन इन त्वेल तो मल्टिप्लाइ कर देंगे कट हो जाएगा 2 सिक्स आ 12 6 क्या आंसर आया 6 तो 6 6 circles are to be shaded कितने parts को shade कर देंगे कितने circle को 1 2 3 4 5 5 6 नेक्स अगर एक और एक कोशन ले लेते हैं अपन 3 बाई 5 अफ दे स्क्वेर इन बॉक्स या फिर सेकंड वाला ही कर लेते हैं 2 अपन 3 अफ दे ट्राइंगल इन बॉक्स तो बी वाले डाइंग्राम कैसे बनाया है कितने triangle है इसके अंदर count करो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 कितने हैं 9 triangle तो क्या हो जाएगा 2 2 multiply 2 by 3 multiply 2 by 3 1 2 3 3 5 5 5 5 5 5 5 5 5 4 5 वन बाई टू, वन बाई टू ओफ, फर्स्ट तो है ट्वेंटी फूर, एंड सेकंड है, फॉर्टी सिक्स, तो वन बाई टू, ओफ मिन्स क्या, मल्टिप्लाई करेंगे, तो वन बाई टू को मल्टिप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी फूर से, तो क्या अंसर आएगा, कट हो जाएगा, 12 तो इसका अंसर आजाएगा, 12, सेकंड वाले से करते हैं, 1 बाई 2, मल्टिप्लाई 46, टू की टेबल से कट हो रहा है न, या फिर 2 का अगर 46 में डिवाइट देंगे, तो आंसर आएगा, 23, तो इसका अंसर क्या आजाएगा, 23, next, इसका second part भी आपको ऐसी solve करना है, D part एक और देख लेते हैं, 4 by 5 of, first है 20, and second है, दोनों से multiply करना है, 20 से भी multiply करना है और second 35 से भी multiply करना है, तो कैसे करेंगे, 4 by 5 multiplied 20, and 4 multiply by 4, क्या हो जाएगा, 4 4s आ 60 Next इसको वापस 35 से भी multiply करो 5 7s आ 35 and 7 4s आ 28 Clear? Next, question number 6 Multiply and express as a mixed fraction Mixed fraction में भी change करना Mixed fraction को improper fraction में चेंज करना है and then multiply भी करना है First question 3 multiply 5 1 by 5 Mixed fraction में कैसे change करेंगे Multiply करेंगे और उसके बाद add करेंगे 3 multiply 5 5s आ 5 5s आ 25 25 plus 1 क्या हो जाएगा 26 by 5 26 को वापस 3 से multiply करेंगे Numerator को numerator से multiply करेंगे And denominator को denominator से 78 आ जाएगा answer इसका और 5 इसको वापस अगर हम Mixed fraction में चेंज करेंगे Mixed fraction में चेंज करना आ गया है आपको तो अगर जाएगा 5 में इसका divide देंगे तो इसका answer आएगा 5 15 3 by 5 जब तक आप practice नहीं करोगे तब तक आप कुछ भी नहीं कर सकते हो Next E part कर लेते हैं इसका ये A part था E part 3 multiply 1 by 4 3 1 by 4 multiply 6 पहले इसको Mixed fraction में चेंज करते हैं 4 3 जा 12 12 प्लस 1 13 upon 4 multiply 6 numerator को numerator से multiply करेंगे तो अगर हम इसको 2 की table से cut कर दे तो 2 times और ये हो जाएगा 3 times तो 13 3 जा 9 एंड ये हो जाएगा 39 upon 2 अगर इसको हम 39 upon 2 को वापस Mixed fraction में चेंज करेंगे तो answer आएगा 19 1 by 2 बाकी parts आप इसके homework में करोगे practice notebook में Next question Question number 8 देखो बचो तो सबसे first time क्या करेंगे water consumed by विद्या 2 by 5 कोशन में दे रखा है then उसके बाद total कितना है फाइफ लिटर था हमारे पास तो 2 multiply 5 तो 5 से 5 कट हो गया तो 2 लिटर्स विद्या ने कितना पी लिया तो प्रताप का कितना बच गया अगर आपके पास 5 तौफी है उसमें से 2 मेंने खाली तो पीछे कितनी बची माइनस करेंगे ना हम तो 5 लिटर टोडल था उनके पास water तो 2 लिटर तो विद्या ने पी लिया तो कितना बच गया पीछे 5 माइनस 2 क्या हो जाएगा 3 फांसर क्या आगया 3 लिटर नेक्स्ट कुछा है वाट फ्रेक्शन अफ टोटल क्वांटिटी ऑफ वाटर इट प्रताप ब्रिंक प्रताप ने कितना पिया तो 3 बाइफ फाइफ लिटर्स इसको हम फ्रेक्शन में चे नेक्स्ट क्लास में 2.3 एक्सरसाइज करेंगे जो पार्ट्स मैंने नहीं करवाया है वो आपको प्रेक्टिस नोट्बुक में प्रेक्टिस करना है ओके कि अग्या